हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर Awdhesh Singh आपका awdhesh academy पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के समय की एक बड़ी समस्या है टेंशन, स्ट्रेस, तनाव, खास तौर से शहरों के अंदर। आप लोगों से मिलें, लोग बड़ा पैसा कमा रहे हैं, बड़ी अच्छी पोजीशन पे हैं, लेकिन जितनी ऊंची पोजीशन पे हैं उतना ही ज़्यादा टेंशन, चैन नहीं है। और उसकी वजह से दोस्तों क्या होता है, बहुत सारी बीमारियां लग जाती हैं। हार्ट की प्रॉब्लम हो गई, शुगर हो गया, डायबिटीज़ हो गया, ऐसी न मालूम कितनी सारी बीमारियां होती हैं जो उनको हो जाती हैं। जो साइंटिस्ट हैं वो बहुत सारे सिम्टम्स बताते हैं कॉन्टिन्यूस स्ट्रेस के, जैसे कि लो एनर्जी लेवल, हेडेक, पेट का खराब होना, मसल्स में पेन रहना, इंसोम्निया, रात में नींद ना आना, फ्रीक्वेंट कोल्ड, बार बार कोल्ड होना, जुकाम होना, इन्फेक्शन होना बार बार, नर्वस होना, डिप्रेस होना, ये सारी चीज़ें जो हैं वो स्ट्रेस या तनाव के कारण हमें आती हैं। हम सोचते हैं कि किस दिन हम इस तनाव से मुक्ति होंगे। कई लोग तो नौकरी छोड़ के भागना चाहते हैं, कई लोग सोचते हैं हम जा करके हिमालय में बस जाएं, परिवार छोड़ दें, छुट्टी मिले ये सब टेंशन से। तो सबसे पहले हमें जानना है कि टेंशन क्या वाकई इतना बुरा है और हम टेंशन से कैसे मुक्ति पा सकते हैं। तो ये समझाने के लिए मैं सबसे पहले आपको एक एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। जैसे कि एक सितार है या गिटार है, अब उसका जो तार होता है उसमें एक तनाव होना बड़ा ज़रूरी है। अगर वो तनाव बहुत कम हो तो कोई म्यूज़िक उस पर नहीं बजेगा। अगर उस पर तनाव ज़्यादा आप कर दें तो या तो तार टूट जाएगा या उसमें बहुत ही ज़्यादा श्रिलिंग आवाज़ में म्यूज़िक निकलेगा, वो भी म्यूज़िक नहीं बज सकता। जब ये तनाव एकदम राइट अमाउंट में रहता है तब आप उस पर खूबसूरत गाने निकाल सकते हैं। वैसे ही दोस्तों, ज़िंदगी में अगर तनाव के रहित कोई ज़िंदगी होती है तो वो बड़ी बोरिंग हो जाती है, नीरस हो जाती है, आप बड़े बोर हो जाते हैं अगर आपकी ज़िंदगी में तनाव ना हो। और वहीं पे जब तनाव बहुत ज़्यादा हो जाता है तो भी ज़िंदगी में टेंशन हो जाता है, बीमारियां हो जाती हैं। हमें टेंशन को मेंटेन करना है, मैनेज करना है, टेंशन से मुक्ति नहीं पानी है। तो इनको कैसे मैनेज किया जाए, उसके ग्यारह जो है वो स्टेप्स या सीढ़ियाँ या टिप्स आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहला जो स्टेप है वो हमें ये समझना है कि टेंशन ज़िंदगी में ज़रूरी है, उपयोगी है, सहयोग हमें करता है। अगर आप ज़िंदगी में टेंशन नहीं लेते हैं तो आप ज़िंदगी में कुछ अचीव नहीं कर सकते हैं। और टेंशन के रहित जो ज़िंदगी है, तनाव रहित जो ज़िंदगी है, वो बोरिंग ज़िंदगी होती है। क्योंकि जब हम तनाव लेते हैं तभी हम अपने को चैलेंज करते हैं, तभी हम अपने को बेहतर बनाते हैं। जैसे आप जिम्नाजियम में जाते हैं, वेट उठाते हैं, तो आपके मसल्स में टेंशन होता है और उसके वजह से आपके मसल्स स्ट्रांग बनते हैं। अगर आप वर्कआउट करते हैं, वॉक करते हैं, आपके पैरों की मांसपेशियां मजबूत बनती हैं। कोई तरीका इस दुनिया में नहीं है बिना टेंशन के अच्छा शरीर बनाने का। उसी तरीके से जब आप मानसिक रूप से टेंशन लेते हैं तो आपका मस्तिष्क, आपका दिमाग, आपके थॉट्स बेहतर बनते हैं। इसलिए टेंशन अगर नहीं है तो टेंशन लीजिए, चैलेंज लीजिए, लेकिन उतना हो जो मैनेज हो जाए। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों कि जब आप कोई भी ऐसा काम करें जिसमें फेल होने की संभावना बहुत ज़्यादा हो तो टेंशन भी बहुत बढ़ जाता है। उस सिचुएशन में सबसे अच्छा ये रहता है कि एक प्लान बी रखें, एक बैकअप प्लान रखें। जैसे मैं जब सिविल सर्विसेज की तैयारी करता था तो मैं एमटेक भी साथ साथ में कर रहा था और मुझे ऐसा लगता था कि अगर मैं सिविल सर्विसेज में नहीं सफल हुआ तो मैं एमटेक करके, पीएचडी करके एक प्रोफेसर बन जाऊंगा और एक अच्छा ज़िंदगी मुझे मिलेगी। इसलिए मुझे टेंशन कभी नहीं हुआ। उसके विपरीत कई ऐसे लोग होते हैं जो सब कुछ छोड़ करके एक चीज़ के पीछे लग जाते हैं और अगर वो चीज़ ना मिले तो फिर कहीं के नहीं रहते। इसी वजह से उनको बहुत टेंशन रहता है। आप एक अपना बैकअप प्लान रखें तो आप देखेंगे आपको टेंशन नहीं होगा। तीसरी जो चीज़ होती है कि टेंशन को एंटिसिपेट करें, तनाव को पहले से समझें। जब आप एक चैलेंज लेने जा रहे हैं तो टेंशन तो होगा ही होगा, जितना बड़ा चैलेंज उतना ज़्यादा टेंशन। और अगर आप पहले से तैयार हैं उस टेंशन को झेलने के लिए, उस तनाव को झेलने के लिए, तो आपको वो तनाव कम लगेगा। इसलिए आप एंटिसिपेट करें जो टेंशन है और उसी हिसाब से अपने को तैयार करके रखें, तब आपको वो टेंशन आसानी से आप मैनेज कर पाएंगे। चौथी दोस्तों चीज़ होती है कि जो तनाव वाली सिचुएशंस होती हैं, तनाव वाली लोग होते हैं, उनको अवॉइड करना। आपने देखा होगा कि कई लोगों से मिलते ही मिलते हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। कई लोग पार्टी बड़ा एंजॉय करते हैं, लेकिन कई लोग होते हैं उनको पार्टी में भेज दो तो उनको टेंशन हो जाता है, दस लोगों से हाथ मिलाना, दस लोगों से हाय हेलो करना। तो हमें ऐसे बहुत सारे काम होते हैं जिसको करने से हमारे दिमाग में तनाव आ जाता है। तो उन सब चीज़ों को जहाँ तक संभव हो हम कम से कम करें, अवॉइड करें, तब हम देखेंगे हमारी ज़िंदगी में टेंशन कम हो जाएगा। पांचवी चीज़ दोस्तों ये है कि कई बार आपने देखा होगा कि जब हमें टेंशन होता है तो हम बहुत सारी निगेटिव एक्टिविटी करने लगते हैं। जैसे कि कोई सिगरेट पीने लगता है, कोई ड्रिंक करने लगता है, कोई ड्रग्स लेने लगता है, कोई दूसरों पर चिल्लाना शुरू कर देता है। ऐसी बहुत सारी एक्टिविटीज़ हम करना शुरू कर देते हैं जब हम टेंशन में रहते हैं। और इससे क्या होता है कि हम और नुकसान करते हैं अपने आप को, अपना हेल्थ भी स्पॉयल कर देते हैं। तो आपको जो टेंशन है जब हो तो उसका एक रिएक्शन जो मैकेनिज्म है वो पॉजिटिव भी आप बना सकते हैं। जैसे जब मुझे किसी बात पर टेंशन होता है तो मैं वॉक करना शुरू कर देता हूँ, या कई बार लोग जिम चले जाते हैं, या कई बार आप म्यूज़िक सुन सकते हैं, कई बार कोई फिल्म देख सकते हैं, कई बार किसी दोस्तों से बात कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे मेथड्स हैं टेंशन को जो झेलने के जिसमें निगेटिविटी नहीं है। तो जब आप चीज़ों को पॉजिटिव डायरेक्शन में ले जाएंगे, उस टेंशन की वजह से कुछ अच्छे काम करेंगे तो टेंशन आपको निगेटिवली इम्पैक्ट नहीं करेगा, आपका नुकसान नहीं करेगा। स्ट्रेसफुल सिचुएशन जब अनअवॉइडेबल हो, उसको करना ही करना हो तो लंबी प्लानिंग करें। जैसे कि कोई शतरंज का खेल खेलता है तो वो एक मूव जब करता है तो वो एंटीसिपेट करता है कि भाई दूसरा बंदा क्या मूव करेगा, फिर उसके मूव के हिसाब से तीसरा मैं क्या करूँगा, फिर चौथा वो करेगा तो पांचवा मैं क्या करूँगा। वो पाँच छः मूव्स को एडवांस में मान के चलता है। तो जैसे अगर हमने एक रेड करी टैक्स डिपार्टमेंट की, तो क्या-क्या वहाँ पे प्रॉब्लम्स आ सकती हैं मैंने पहले से सोचा हुआ है। हर प्रॉब्लम के क्या-क्या काउंटर मेजर्स होंगे, क्या-क्या तरीका होगा उसको टैकल करने का, ये भी मैंने सोचा हुआ है। इस वजह से जैसे ही प्रॉब्लम आती है मैं उसको सॉल्व कर लेता हूँ। लेकिन अगर मैंने ये सब नहीं सोचा हुआ है तो कोई प्रॉब्लम आ गई तो मैं और ज़्यादा टेंशन में आ जाऊंगा। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लंबी प्लानिंग करके रखें एक शतरंज के खिलाड़ी की तरह। सातवीं दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप अपनी जो टेंशन को बियर करने की, तनाव को झेलने की जो शक्ति है उसको बढ़ाएं। जैसे मुझे याद है जब हम लोग नए-नए नौकरी में ज्वाइन किए थे तो कोई भी रेड होती थी, कुछ भी होता था तो बड़ा टेंशन हो जाता था। आपने देखा होगा जब आप कभी गाड़ी सीख रहे हो और पहली बार गाड़ी चलाएं तो बड़ा टेंशन हो जाता है, लेकिन जब आप उसको चलाते रहें चलाते रहें 100 किलोमीटर, 1000 किलोमीटर, 10,000 किलोमीटर, फिर आप देखेंगे साहब आप गाना गा रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं, क्योंकि धीरे धीरे करके आपकी ड्राइविंग स्किल बढ़ जाती है, आपकी इन्वेस्टिगेटिंग स्किल बढ़ जाती है, और फिर क्या होता है कि आप इस लायक बन जाते हैं कि आपको जो स्ट्रेसफुल सिचुएशन है नए लोगों के लिए, उसमें आपको कोई स्ट्रेस नहीं होता क्योंकि आपकी एबिलिटीज़ बढ़ गई। आठवीं इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि जो तनाव के कारण हो कई, उनको जड़ से उखाड़ फेंकना। पहले मैंने आपको बताया था कि उन कुछ सिचुएशंस को हम अवॉइड करें क्योंकि वो सिचुएशन हम पूरी तरीके से हटा नहीं सकते। अब आप बॉसेस से मिलना छोड़ नहीं सकते, पार्टीज़ में जाना छोड़ नहीं सकते जो ऑफिशियल हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जिसको हम जड़ से उखाड़ सकते हैं। जैसे मान लिया, एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, मैंने कहानी सुनी थी, एक महिला थी जो कि योगा करने रोज जाती थी, बड़ी स्ट्रेस रहती थी, बड़ी तनाव में रहती थी और वो अपने को योगा और मेडिटेशन के माध्यम से रिलैक्स करना चाहती थी। महीनों गुजर गए जब उसके कोई फ़ायदा होता दिखा नहीं, तो जो उसकी इंस्ट्रक्टर थी उसने उससे पूछा कि भाई बताओ कि तुम्हारे ऊपर ये बात क्यों नहीं लागू होती, तुम्हें क्यों फ़ायदा नहीं हो रहा है। तो उस लेडी ने बताया कि उसने एक बैंक लोन ले रखा हुआ है और बैंक लोन में हर महीने उसको एक मोटी ईएमआई देनी पड़ रही है और उसकी तनख्वाह में वो ईएमआई देना उसके लिए बहुत मुश्किल हो रहा है और इस वजह से वो बहुत टेंशन में रहती है। तो जो उनकी योगा इंस्ट्रक्टर थी उन्होंने कहा कि भाई ऐसा है कि योगा आना बंद कर दो, आप दो घंटा एक्स्ट्रा अपने ऑफिस में काम करो, ज़्यादा पैसा कमाओ और उस लोन को पूरी तरीके से पे कर दो। जब वो लोन तुम्हारा पूरा हो जाएगा तो तुम्हारा स्ट्रेस ऐसे ही ख़त्म हो जाएगा, तुम्हें योगा मेडिटेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से दोस्तों कई ऐसे स्ट्रेस हैं जिसको कि हम जड़ से उखाड़ सकते हैं। अब इस लेडी ने उसको जड़ से जब उखाड़ दिया, जब लोन ही खत्म हो गया तो टेंशन खत्म हो गया।
योगा मेडिटेशन में इसका कोई इलाज नहीं है। तो इसलिए स्ट्रेस ऐसे बहुत सारे होते हैं जिसकी जड़ में जा करके उसको आप उखाड़ दें। नवी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें अपने स्ट्रेस को अनवाइंड करते रहना चाहिए। जब दोस्तों हम ऑफिस जाते हैं तो ये संभव नहीं है कि ऑफिस में हमें टेंशन ना हो, टेंशन होना ही होना है। जब आपको काम करना है, काम करवाना है, तो टेंशन से आप कैसे बचेंगे। लेकिन जब आप घर आएँ तो आपके पास में फिर इतना समय रहना चाहिए और आपके पास ऐसे मेथड्स होने चाहिए कि आप उस टेंशन को मुक्ति पा सकें। बच्चों के साथ खेलना, गाने सुनना, पिक्चर देखना, गेम्स खेलना, ऐसी बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं, लिखना, पढ़ना, जिसको अगर आप रोज़ फॉलो करें तो आप उन सब गम को भूल जाएंगे, उन सब स्ट्रेस को भूल जाएंगे और जब आप सोने जाएंगे तब तक आपका स्ट्रेस पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका होगा। तो ऐसा कोई भी स्ट्रेस नुकसान नहीं करता जो कि लंबे समय तक ना रहे। अगर आप उस स्ट्रेस को शाम तक ख़त्म कर देते हैं तो आप अगले दिन फिर नई ऊर्जा के साथ उठते हैं और फिर आप ज़्यादा बेहतरीन परफॉर्म करते हैं। दसवीं चीज़ है इंपॉर्टेंट कि अपने जो दुख है, अपने जो तनाव है, उसको लोगों के साथ में बांटें जो आपके खास हों, जिस पे आपको भरोसा हो। ऐसा कहते हैं कि जो खुशियाँ बांटी जाती हैं तो वो बढ़ जाती हैं और जब गम बांटे जाते हैं तो वो घट जाते हैं। तो अगर आपकी तकलीफ़ें हैं, अगर आप उसको अपने दोस्तों से शेयर करते हैं, अपनी पत्नी या पति से शेयर करते हैं, अपने माँ बाप से शेयर करते हैं, तो आप देखेंगे कि आपका स्ट्रेस बहुत कम हो जाएगा। अगर हर चीज़ को अपने ही मन में रखेंगे तो आपका स्ट्रेस बढ़ता चला जाएगा, प्रेशर कुकर की तरह प्रेशर बढ़ता चला जाएगा और एक दिन ब्लास्ट करेगा। लेकिन अगर आप उसको रिलीज़ करते रहें, लोगों के साथ शेयर करते रहें, तो नेचुरली वो कभी भी बहुत ज़्यादा नहीं होगा। और ग्यारहवीं और आखिरी चीज़ ये है कि हमें कई ऐसी सिचुएशंस होती हैं जब हमें एक्सपर्ट को कंसल्ट करना बहुत फ़ायदेमंद रहता है, या जो लोग इस फील्ड में जानकार हैं उनको कंसल्ट करना चाहिए। जैसे जो मैंने आपको एग्जांपल दिया था, उसमें जो योगा इंस्ट्रक्टर थी उसने ऐसी सलाह दी कि उस लेडी की सारी स्ट्रेस की प्रॉब्लम ख़त्म हो गई। ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो आपकी ही सिचुएशन से गुजरे हैं, या ऐसे बहुत से लोगों को जानते हैं जिन्होंने आपकी सिचुएशन में रह के और फिर अपने को इस स्ट्रेस से मुक्ति पाई है। उनसे हम ज्ञान अर्जित करें तो हम ऐसे काम कर सकते हैं कि उन स्ट्रेस से पूरी तरीके से हमको मुक्ति मिल सके। तो ऐसे एक्सपर्ट्स को भी हमें कंसल्ट करना चाहिए अगर हमें और कोई मेथड काम नहीं करता है। तो मुझे दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा कि जो तनाव है वो बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन अगर वो लंबे समय तक रह जाए और एक अमाउंट से ज़्यादा बढ़ जाए तब वो बुरी चीज़ होता है। इसलिए तनाव को हमें मैनेज करना है और अगर ये जो हमने ग्यारह स्टेप्स आपको बताए हैं, अगर आप उसको फॉलो करते हैं तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप अपने तनाव को पूरी तरीके से मैनेज कर पाएंगे और एक बहुत ही खुशहाल और सफल ज़िंदगी जी पाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए, और अपने कमेंट्स को शेयर करें और इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें जिनको इनसे फ़ायदा मिल सकता है। धन्यवाद।